जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी। PP-AMD टैबलेट एक डॉक्टर के परचे की दवा है जिसका इस्तेमाल अपच, नाराज की, पेट दर्द या जलन जैसे अमता के लक्षणों से राहत देकर गेस्ट्रोसोफिगल रिफलक्स रोग, कल सरोग के इलाज के लिए किया जाता है। PP-AMD टैबलेट पेट में एसिट को निश्क्रिय करता है और पेट की परेशानी को कम करने के लिए गैस के आसान मार्क को बढ़ावा देता है। यह डॉक्टर द्वारा सलाह के अनुसार खुराक और अवधी में भूजन के बिना दिया जाता है। आपको दी जाने वाली खुराक आपकी स्थिती पर निर्भर करती है और आप दवा के प्रतिक ऐसी प्रतिक्रिया करते हैं। जब तक आपका डॉक्टर सलाह देता है तब तक आपको यह दवा लेते रहना चाहिए। यदि आप बहुत जल्दी इलाज लक्षन वापस आ सकते हैं और आपकी स्थिती और खराब हो सकती है। अपनी स्वास्थ्य सेवा टीम को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताएं जो आप ले रहे हैं क्योंकि कुछ इस दवा से प्रभावित हो सकती हैं या प्रभावित हो सकती हैं। सबसे आम दुश भी दुश प्रभाव के बारे में चिंतित हैं तो सीधे अपने चिकित्सक से संपर्क करें। यह दवा चक कर आना और नींद का कारण हो सकती है। इसलिए जब तक आप यह नहीं जानते कि यह दवा आपको कैसे प्रभावित करती हैं तब तक गाड़ी न चलाएं या ऐसा क कुछ भी न करें जिसमें मानसिक ध्यान केंद्रित करने की आवश्यक्ता हो। इस दवा को लेते समय शराब पीने से बचें क्यूंकि इससे आपकी नींद खराब हो सकती है। जीवन शेली में बदलाव जैसे ठंडा दूद पीना और गर्म चाय, कॉफी, मसालेदार भोजन या चॉकलेट से परहेज करना आपको बहतर परिनाम प्राप्त करने में मदद कर सकता है। इससे पहले कि आप इस दवा को लेना शुरू करें, अपने चिकित्सक को सूचित करना महत्वपून है कि क्या आप गुर्दे या जिगर की बीमारी से पीडित हैं। आपको अपने चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।